नमस्कार दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम लोग LNMU Part-3 Sociology Honours का पेपर 7 का क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करने वाले हैं, जो 2021 से 24 सेशन में पूछा गया है और टोटल क्वेश्चंस इसमें से 100 मार्क्स का पूछा जाता है। उसके बाद पेपर 8 जो आपका होता है वो पूरा का पूरा प्रैक्टिकल पेपर होता है, तो उसके लिए आप कॉलेज में कांटेक्ट करें। तो चलिए पेपर 7 को हम लोग देख लेते हैं। तो पेपर 7 में आप देख सकते हैं कि सबसे पहले 10 ऑब्जेक्टिव्स पूछा जाता है। तो पहला नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, who wrote the book सामाजिक समस्याएं, सामाजिक समस्या नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट राम आहूजा। उसके बाद जो आपका सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है who said, ये क्वेश्चन आप देख लीजिए, इसका आंसर मैं श्योर नहीं हूँ, अगर आपको पता हो तो कमेंट में ज़रूर बताएं और मैं आपको 100% सही आंसर की बता रहा हूँ तो आप ज़रूर मिला लीजिए, या आप नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है who said social problems are man's unfulfilled aspirations for welfare, किसने कहा सामाजिक समस्याएं व्यक्तियों को कल्याण संबंधी अपूर्ण आकांक्षाएँ हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट लैंडिस। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया who wrote the book social disorganisation, social disorganisation नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा एलियट और मेरिल। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया who wrote the book a history of prostitution, a history of prostitution नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number first George R Scott. उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया who said culture is the man made part of the environment, किसने कहा सांस्कृतिक मा-, संस्कृति मानव निर्मित पर्यावरण का एक भाग है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड, इसका राइट आंसर हो जाएगा हर्कोविट्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया who wrote the book cultural sociology, cultural sociology नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इसका आंसर हो जाएगा Gillen and Gillen, option number first इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो पूछा गया है who said poverty is a concept that refers to phenomenon of relative deprivation, किसने कहा निर्धनता की अवधारणा का संबंध सापेक्ष रूप से वंचित रहने के तथ्य से है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 4, इसका राइट आंसर हो जाएगा नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया who wrote the book challenge of poverty in India, challenge of poverty in India नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, इसका भी आंसर हो जाएगा option number 4 none of these, इनमें से कोई नहीं। उसके बाद जो आपका लास्ट ऑब्जेक्टिव पूछा गया है who wrote the book social problems, social problems नामक पुस्तक किसने लिखी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, इसका राइट आंसर हो जाएगा मर्टन।
उसके बाद हम थोड़ा सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है define domestic violence, discuss its causes. घरेलू हिंसा को परिभाषित करें, इसके कारणों की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया define dowry problem, discuss its causes. दहेज समस्या को परिभाषित करें, इसके कारणों की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया define poverty, discuss its consequences. निर्धनता को परिभाषित करें, इसके परिणामों की व्याख्या करें। उसके बाद जो अगला क्वेश्चन पूछा गया what do you mean by unemployment, how can, how can we eradicate, how can eradicated this problem. बेरोजगारी से आप क्या समझते हैं, इस समस्या को कैसे दूर किया जा सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया है define alcoholism, discuss its causes. मद्यपान को परिभाषित करें, इसके कारणों की व्याख्या करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया what is environmental problem pollution, discuss its causes. पर्यावरणीय प्रदूषण क्या है, इसके कारणों की व्याख्या करें। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया define prostitution, discuss its consequences. वेश्यावृत्ति को परिभाषित करें, इसके परिणामों की व्याख्या करें। Next question write an essay on child labour, बाल श्रमिक पर एक लेख लिखें। और लास्ट जो क्वेश्चन पूछा गया define social problems, discuss its approaches. सामाजिक समस्याओं को परिभाषित करें, इसके उपागमों, उपागमों की व्याख्या करें। तो यही आपका लास्ट क्वेश्चन था। Thanks for watching.